जय हिंद दोस्तों, जय हिंद बच्चों। इतिहास की क्लास में आपका स्वागत है और अपना चल रहा है दसवां चैप्टर और आज ये अंतिम वीडियो है इस चैप्टर का, जिसके अंतर्गत हम अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बारे में अध्ययन कर रहे हैं। आज की क्लास को हम स्टार्ट करें उससे पहले पिछले वीडियो क्लास में एक प्रश्न पूछा था और उसका जवाब के ऊपर बात कर लेते हैं, क्योंकि कई बच्चे हैं वो कंफ्यूज में आ गए थे। प्रश्न था कि अवध के अधिग्रहण के बाद विद्रोहियों ने किसके नेतृत्व में अंग्रेजों का प्रतिरोध है वो किया। अवध के ऊपर अंग्रेजों का अधिकार हो गया था, वाजिद अली शाह को कोलकाता भेज दिया था, तो उसके बाद में उस क्षेत्र के अंदर जो नेतृत्व किया वो वाजिद अली शाह की पत्नी यानी बेगम हजरत महल ने नेतृत्व है वो किया था। चलिए आज की क्लास के ऊपर बात करें तो आज हम दो महत्वपूर्ण व्यक्तियों का अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में योगदान को जानेंगे। उसके साथ भी अंग्रेजों ने इस क्रांति को दबाने के लिए क्या-क्या किया गया, कौन से कदम उठाए गए, उसके ऊपर बात करेंगे। और साथ में ही कला और साहित्य ने की दृष्टि से अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को हम समझेंगे और किस प्रकार से भारत के अंदर राष्ट्रीयता की भावना को जागृत करने में इस क्रांति का बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है वो रहा। यानी लगभग पांच कुछ बड़े प्रश्नों के हिसाब से आज हम इस टॉपिक को समझेंगे और साथ में आपको पांच सात छोटे प्रश्न है वो भी इस टॉपिक के अंदर है वो मिल जाएंगे। तो चलिए बात को स्टार्ट करते हैं और प्रश्न है आज का अपना पहला, और वो है अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति में शाहमल के कार्यों का मूल्यांकन कीजिए। कुछ इसी प्रकार से एग्जाम में प्रश्न है वो भी आपके लिए जाते हैं। तो शाहमल साहब का इस क्रांति के अंदर क्या योगदान रहा उसको संक्षेप में हमें समझना है। तो सबसे पहले हम इनका परिचय लिखेंगे क्वेश्चन के अंदर भी। शाहमल का जन्म है वो उत्तर प्रदेश के बड़ौत परगने के एक बड़े गांव के अंदर जाट परिवार के अंदर हुआ था और इनका जो पूरा परिवार था, पूरा बड़ा परिवार था और लगभग चौरासी गांवों के अंदर ये फैला हुआ था इनका परिवार। ब्रिटिश सरकार ने यानी अंग्रेजों ने इस क्षेत्र में ऊंचा लगान लगा रखा था, टैक्स है वो ज्यादा लिया जाता था, जिससे और उसको बहुत ही कठोरता से वसूला भी जाता था, जबरदस्ती वसूला जाता था। भी टैक्स तो हम छोड़ेंगे नहीं, टाइम पर हम लेंगे, और जिसकी वजह से किसानों की जमीन है वो बिकती जा रही थी। और खरीद कौन रहे थे? व्यापारी और जो महाजन लोग हैं वो इसको खरीद रहे थे। इस कारण से यहाँ के लोग हैं वो अंग्रेजों से मुक्ति चाहते थे। अब शाहमल साहब ने नेतृत्व संभाला इस क्षेत्र का और चौरासी गांव के मुखियाओं और किसानों को उन्होंने सबसे पहले तो संगठित किया। इसके लिए वो गांव-गांव के अंदर घूमे भी थे भी हमें इस प्रकार से अंग्रेजों को इस क्षेत्र से बाहर निकालना है। तो जनता के, जनता को उन्होंने पूरा प्रेरित किया था इस काम के लिए और शाहमल के नेतृत्व में ही इस क्षेत्र के अंदर बहुत बड़ा विद्रोह है वो अंग्रेजों के खिलाफ हुआ था। इसके साथ ही बात करें भी शाहमल ने एक अंग्रेज अधिकारी के बंगले पर कब्जा भी कर लिया था और उस जगह को उन्होंने न्याय भवन की संज्ञा दी थी, यानी वहां पर बैठकर वो लोगों के झगड़े, कोई विवाद होता था उनका निपटारा करते थे, इसलिए उस जगह को लोगों ने न्याय भवन कहना स्टार्ट कर दिया था। भी यहां पर शाहमल साहब है वो अपना जो न्याय है वो करेंगे। और कुछ समय के लिए तो ऐसे लगने लग गया था भी अंग्रेजी शासन है वो समाप्त तो हो गया है और शाहमल को लोग हैं वो राजा कहकर पुकारने लग गए थे। लेकिन फिर वक्त को कुछ और ही मंजूर था। जुलाई अठारह सौ सत्तावन को अंग्रेजों के विरुद्ध युद्ध करते हुए शाहमल साहब की मृत्यु है वो हो जाती है। तो इस प्रकार से ये बातें आपको इसके अंदर भी यूपी के जाट परिवार से थे, चौरासी गांव के अंदर इनका परिवार फैला हुआ था, टैक्स बहुत ज़्यादा लिया जाता था, किसान टैक्स नहीं वसूल दे पाते थे तो ज़मीनें बिक रही थी, व्यापारी जो बनिया लोग थे वो वो ज़मीन खरीद रहे थे, तो किसानों में बड़ा विरोध था अंग्रेजों के खिलाफ। तो शाहमल ने उनको इकट्ठा किया, गांव-गांव में घूमकर वहां के मुखिया और उन सब से बात की और अंग्रेजों के खिलाफ है वो विद्रोह स्टार्ट किया था। और एक अंग्रेज अधिकारी के बंगले पर भी उन्होंने कब्जा कर लिया, जिस जहां पर बैठकर वो लोगों की समस्याएं हैं वो सोल्व करते थे, उसे न्याय भवन कहा। लोगों ने उनको राजा कहना स्टार्ट कर दिया था और जुलाई अठारह सौ सत्तावन में ये अंग्रेजों से लड़ते हुए जो शहीद है वो हो गए थे। तो इतनी बातें शाहमल साहब की जो हमने रिपीट भी कर ली। इसी प्रकार से एक और व्यक्ति विशेष है और वो है मौलवी अहमदुल्ला शाह। भी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में मौलवी अहमदुल्ला शाह के योगदान का उल्लेख कीजिए, उनका मूल्यांकन कीजिए। तो जिस प्रकार से हमने शाहमल साहब को याद किया उसी प्रकार से इनके बारे में भी कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं वो आपको दिमाग में रखनी है। भी मौलवी अहमदुल्ला शाह अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के जो हमारा प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था उसके अंदर बहुत ही प्रमुख भूमिका निभाने वाले मौलवियों में से एक थे। जो मौलवी इस क्रांति को समर्थन दे रहे थे उनमें से इनका बहुत बड़ा रोल था और इन्होंने हैदराबाद में अपनी शिक्षा प्राप्त की थी और कम उम्र के अंदर ही इन्होंने इस्लाम धर्म को अच्छे से समझ लिया था और उनके उपदेशक बन गए थे, लोगों को समझाना स्टार्ट कर दिया था धर्म के बारे में।
अठारह में इन्होंने क्या किया, गांव-गांव जाकर अंग्रेजों के विरुद्ध लोगों को विद्रोह के लिए तैयार किया। भैया अंग्रेज हमारे लिए सही नहीं है, ये हमारे साथ गलत कर रहे हैं। उनकी प्रसिद्धि इतनी अधिक बढ़ गई थी कि लोग इनको पैगंबर मानकर मानकर इनकी जादुई शक्तियों में विश्वास करते थे। उन्हें लगता था भी साक्षात ईश्वर का भेजा हुआ दूत है, ये जो कोई बात कह रहा है उसके अंदर दम है, इसका मतलब हमें अंग्रेजों का जो विरोध है वो करना चाहिए। 1856 में वे लखनऊ पहुंचे तो अंग्रेजों ने उन्हें वहां पर अपने धार्मिक उपदेश देने से रोक दिया था। अंग्रेजों को लगता था ये लोगों को हमारे खिलाफ ही भड़का रहा है, तो उन्होंने उपदेश देने से वहां पर मना कर दिया। अठारह सौ सत्तावन में इन्हें फैजाबाद जेल के अंदर फिर बंद कर दिया था, भी उपदेश भी नहीं देने दिया और आगे चल के बाद में इनको जेल के अंदर है वो भी बंद कर दिया गया। इसके बाद क्या होता है भी जेल से जैसे ही वो रिहा होते हैं, 22वीं नेटिव इन्फेंट्री जो थी विद्रोहियों की सैन, जो सैनिक थे, उन्होंने इनको अपना नेता चुन लिया। तो ये भी एक छोटा प्रश्न है भी अहमदुल्ला शाह ने किस जो टुकड़ी थी सैनिकों की उसका जो नेतृत्व है वो किया, तो 22वीं नेटिव इन्फेंट्री का नेतृत्व यानी लीडर है वो इसके बने। इन्होंने चिनहट की लड़ाई में चिनहट की लड़ाई में हेनरी लॉरेंस की सैनिक टुकड़ी को पराजित किया था। चिनहट की लड़ाई में अहमद जो मौलवी साहब थे इन्होंने हेनरी लॉरेंस की सेना को हराया था। मौलवी अहमदुल्ला शाह को उनकी बहादुरी और ताकत के लिए जाना जाता है। तो ये बातें हमें अहमदुल्ला शाह के लिए आपको दिमाग में रखनी है। बहुत ही सिंपल सी और प्रेरित करने वाली जो बातें हैं वही हमने यहाँ पर देखी है। तो आप इनको नोट्स फॉर्म के अंदर नोट भी कर सकते हो। तो ये तो हो गया दो व्यक्ति विशेष का योगदान हमारे सिलेबस और परीक्षा की दृष्टि से। चलिए अब बात करते हैं भी अंग्रेजों ने इस अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को कुचलने के लिए कौन से कदम हैं वो उठाए। कई बार एक नंबर का ही पूछ लिया जाता है, कोई एक कदम पूछ लेंगे, कई बार दो नंबर में दो कदम पूछ लेंगे, यानी कोई दो, और अगर तीन नंबर का आ जाए तो तीन चार पॉइंट आप लिख सकते हो। तो पहले एक बेसिक इंट्रोडक्शन लेते हैं भी अंग्रेजों ने इस क्रांति से यह समझ लिया था कि इस विद्रोह को कुचलना आसान नहीं है। उन्होंने इसको कुचलने के लिए हर संभव प्रयास यानी मार्ग को अपनाया भी कैसे भी करके इस विद्रोह को हमें खत्म करना है। इसके लिए जो सबसे महत्वपूर्ण कदम अंग्रेजों ने जो उठाया वो था मार्शल लॉ लागू कर दिया। मार्शल लॉ यानी आप सीधा समझिए आर्मी शासन है वो लागू कर दिया देश के अंदर। और इसका मतलब क्या है आप देखिए, मई जून अठारह सौ सत्तावन में न केवल संपूर्ण उत्तर भारत में मार्शल लॉ लागू कर दिया, बल्कि इसके साथ साथ फौजी अफसरों और जो छोटे मोटे अंग्रेज अधिकारी थे ना, उनको भी ये अधिकार दे दिया गया भी आप भारतीयों पर मुकदमा चला सकते हो और उनको सजा है वो भी दे सकते हो। बस आपको ये बताना है भी ये उस क्रांति में शामिल है। अगर क्रांति में शामिल है तो हर अंग्रेज अधिकारी को पावर दे दी गई भी आप उसको गिरफ्तार कर सकते हो, उसको सजा है वो दे सकते हो। और एक ही सजा देने का प्रावधान था उस टाइम, वो था मृत्युदंड, सजाए मौत। भी सजाए मौत है वो आप दे दीजिए, इस पर कोई भी मुकदमा कानून चलाने की आवश्यकता है वो नहीं है। ये कहलाया मार्शल लॉ। तो सोचिएगा कितना भयानक समय है वो उस टाइम का रहा होगा। आर्मी शासन हो गया, सीधा अंग्रेजों को अधिकार दे दिया गया, आप पकड़ो और कहो भी ये क्रांति में शामिल था और फांसी पर लटका दीजिए। सोचिएगा कितना, सोच के भी, ये सुनने मात्र से भी एक अजीब सा डर अंदर पैदा होता है। ऐसा भयानक खतरनाक समय है वो उस दौर के अंदर था। तो एक कदम तो ये उठाया भी अंग्रेजों ने मार्शल लॉ लागू कर दिया। इसके बाद बात करें कुछ छोटे मोटे और भी सैनिक कार्रवाई करना। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को दबाने के लिए अंग्रेजों ने बहुत ही बुरी तरह से सैनिक कार्रवाई की। अंग्रेज अधिकारियों ने दिल्ली में बहादुर शाह जफर के जो उत्तराधिकारी थे, उनके बेटे थे, उनको बेरहमी से मार दिया गया, उनका सर कलम कर दिया गया। और उसके साथ साथ बनारस और इलाहाबाद में कर्नल नील, कर्नल नील एक अंग्रेज अधिकारी ने बहुत ही बर्बरतापूर्ण तरीके से इस विद्रोह का दमन कर दिया, वहां पर इसको दबा दिया गया। इसके अलावा जागीरें जब्त करना, इस क्रांति से जुड़े हुए जो जागीरदार थे, जमींदार थे, ताल्लुकदार थे, उन सब की जमीनों को छीन लिया गया, जागीर है वो उनकी जब्त कर ली गई। जो भी क्रांति में सहयोग करेगा उनकी जागीर छीन ली जाएगी। और अंग्रेजों ने, अंग्रेजों का साथ जो जागीरदार दे रहे थे उनको वो इनाम भी दे रहे थे, भी जो हमारा साथ दे रहा है उनको जागीर है वो वापस लौटा रहे थे। तो देखिएगा किस प्रकार से छद्म तरीके हैं वो अंग्रेजों ने उस टाइम इस विद्रोह को दबाने के लिए इस्तेमाल है वो किए हैं। इसी कड़ी में बात करें और भी सामान्य पॉइंट लिख सकते हैं, आम जनता पर अत्याचार करना। क्रांतिकारियों के साथ साथ अंग्रेजों ने आम जनता को, महिलाओं को, बच्चों को, उनको भी परेशान करना स्टार्ट कर दिया था, मारना स्टार्ट कर दिया था। तो इससे भी लोगों में भय है वो उत्पन्न हो गया था। नए नए कानूनों का निर्माण किया गया भी किसी भी तरीके से लोगों को डराने के लिए, इस विद्रोह को दबाने के लिए बहुत से कानून बनाए गए और उसके माध्यम से आम जनता को परेशान है वो किया जाता रहा। तो इस प्रकार से इन पांच बिंदुओं के माध्यम से हमने ये जानने की कोशिश की है भी अंग्रेजों ने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति को दबाने के लिए क्या-क्या बुरे काम हैं वो उस टाइम किए। तो बहुत ही प्यारा प्रश्न है, अक्सर बोर्ड परीक्षा में एक नंबर, दो, तीन नंबर में ये पूछा जाता रहा है। चलिए अब बात करते हैं सेकंड लास्ट प्रश्न के ऊपर, और वो है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बारे में चित्रों से, यानी कला और साहित्य की बात आ जाएगी इसमें, चित्रों से हमें क्या पता चलता है और इतिहासकार इन चित्रों का किस तरह से विश्लेषण करते हैं। आएगा तो इसमें से बड़ा प्रश्न आएगा, वरना दो या तीन एक एक नंबर के प्रश्न बनते हैं। इसके माध्यम से पहले तो ये बात करता हूं भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय जो भी कलाकार लोग थे वो जो भी दृश्य देखते थे उनकी पेंटिंग वगैरह, चित्र, स्केच वगैरह बनाते थे। अब अंग्रेज अपने हिसाब से बनाते थे, भारतीय अपने हिसाब से बनाते थे, और अब वो जो चित्र मिले हैं तो इतिहासकार उनसे क्या अर्थ निकालते हैं वही चीजें इसके अंदर समाहित है, वो की गई है। तो अंग्रेजों और भारतीय दोनों के हिसाब से इन चित्रों यानी कला और साहित्य से हमें क्या समझने को मिलता है वो चीज यहां अपने को देखनी है। तो देखिए, अंग्रेजों और भारतीय चित्रकारों द्वारा तैयार किए गए चित्र सैनिक विद्रोह का एक महत्वपूर्ण रिकॉर्ड है, वो रहा है। इस विद्रोह के संदर्भ में कई चित्र जैसे पेंसिल से बने रेखांकन, उत्कीर्ण चित्र, पोस्टर, कार्टून, बाजार प्रिंट, बहुत सी पर्याप्त मात्रा में चीजें हैं वो मिलती है। इन चित्रों के माध्यम से ही हमें उस समय की घटनाओं की जानकारी प्राप्त होती है। और इसके अंदर सबसे पहले हम अंग्रेजों द्वारा बनाए गए चित्रों की बात करते हैं। भी अंग्रेजी चित्रकारों द्वारा बनाए गए चित्रों में उस समय के दृश्य है वो किस प्रकार से दिखाए गए हैं। आपको अक्सर होता है ना, कोई चित्र देखकर हम उसके बारे में आ, सोचने लग जाते हैं भी वो क्या चीज हमें बताना चाहता है। तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय अंग्रेज चित्रकारों द्वारा बनाए गए चित्रों से हमें पता चलता है कि वे हम भारतीय के विषय में क्या सोचते थे। तो चलिए अब कुछ चित्र देख लेते हैं और उन्हीं से बात करते हैं। सबसे पहले ये चित्र देखिए, काफी इंपॉर्टेंट है एक नंबर के प्रश्न के लिए भी। इस चित्र को अगर आप देखेंगे, रंगीन चित्र आपकी पाठ्यपुस्तक में दिया गया है। पहला प्रश्न आपको ये ध्यान रखना है, ये चित्रकार, इस चित्र का नाम क्या है और ये चित्र किसने और कब बनाया, पहला प्रश्न। तो द रिलीफ ऑफ लखनऊ, ये इस चित्र का नाम है, इस पेंटिंग का नाम है। और ये एक अंग्रेज चित्रकार है टॉमस जोन्स बार्कर, इन्होंने बनाया है। तो द रिलीफ ऑफ लखनऊ किसका चित्र है? टॉमस जोन्स बार्कर द्वारा। कब बनाया गया है? अठारह सौ उनसठ, 59 में इस चित्र को बनाया गया है, जो लखनऊ की रेजिडेंसी से संबंधित है। यहां भारतीय विद्रोहियों को दीनहीन दिखाया गया। चित्र को गौर से आप देखेंगे, भारतीयों को तो बहुत ही दीनहीन गरीब है वो दिखाया गया है, जबकि अंग्रेज अफसरों को सफेद घोड़े और सुंदर वस्त्रों के ऊपर है वो दिखाया गया है। तो ये चीजें देखने को मिलती है और निश्चय ही भारतीयों को असभ्य दिखाया गया है और अंग्रेजों की विजयी मुद्रा में इसे दिखाया गया है। सीधी सी बात है, अंग्रेज ने चित्र बनाया है तो अपने अंग्रेज लोगों को हीरो बताया जा रहा है और इसके अंदर और भारतीयों को बुरा साबित है वो किया जा रहा है। एग्जाम की दृष्टि से आपको एक नंबर में ये चीज दिमाग में रखनी है। द रिलीफ ऑफ लखनऊ किसका बनाया हुआ है? टॉमस जोन्स बार्कर का बनाया हुआ है। इसी प्रकार आपको और भी बहुत से चित्र मिलेंगे। चित्रों की मेन मेन बातें आपको ध्यान में होनी चाहिए बस। ये दूसरा चित्र आपके सामने, ये जोसेफ नोएल पेंटन द्वारा बनाया गया है और इसका नाम है इन मेमोरियम। तो इस चित्र का नाम है इन मेमोरियम। किसका बनाया हुआ है? जोसेफ नोएल पेंटन का। आप देखेंगे इसमें एक अंग्रेज महिला है और यहां पर विद्रोहियों को इसको गोली मारते हुए दिखाया जा रहा है। ये अंग्रेज महिला है, ये भी अपने बचाव के लिए गोलियां चला रही है और यहां पर विद्रोहियों को नीचे गिरे हुए मरे हुए हैं वो दिखाया जा रहा है। किस प्रकार से व्याख्या की जा रही है? तो इस चित्र में संकट में फंसी कुछ अंग्रेज महिलाओं और बच्चों को दिखाया गया है। इस चित्र में अंग्रेज चित्रकार ने पृष्ठभूमि में भारतीय विद्रोहियों को दिखाया है। चित्र द्वारा निश्चय ही भारतीयों को हिंसक और बर्बर दिखाने का प्रयास किया गया है। ये चित्र कहां पर प्रकाशित होते थे? ये इंग्लैंड के अंदर। इंग्लैंड के लोगों को ये बताने की कोशिश की जाती थी इन चित्रों के माध्यम से भी हमारे अंग्रेज लोगों के साथ भारतीय लोग जो विद्रोही लोग हैं वो किस तरीके से बुरा व्यवहार कर रहे हैं। तो यानी इंग्लैंड की जनता को उकसाते थे इस प्रकार के चित्र जब वहां की पत्र पत्रिकाओं में छपते थे। इसी प्रकार से बात करें, ये भी एक इन मेमोरियम का ही हिस्सा है। ये दो डायग्राम हैं इन मेमोरियम के। इसी प्रकार का एक चित्र और है जिसमें शेर और जो टाइगर है वो दिखाया गया है। इस चित्र में एक ब्रिटिश बब्बर शेर भारतीय बंगाल टाइगर के ऊपर झपट रहा है। ये टाइगर के ऊपर झपट रहा है और इसके नीचे भी एक व्यक्ति है, वो दबा हुआ है और चित्र में बंगाल टाइगर के नीचे एक मानव को लेटा हुआ दिखाया गया है। ये चित्र स्पष्ट करता है कि अंग्रेज अपने आप को सभ्य, शक्तिशाली और रक्षक समझते हैं, जबकि भारतीयों को असभ्य, कमजोर और दानव है वो समझाने की कोशिश है वो यहां पर की जा रही है। यानी सीधी सी बात, भारतीयों के खिलाफ है वो आम इंग्लैंड की जनता को उस टाइम किया जा रहा था। ये चित्र केवल अपने समय की भावनाओं को ही प्रकट नहीं करते, बल्कि मानवीय संवेदनाओं को भी आकार दे रहे हैं। ब्रिटेन के अंदर इंग्लैंड में छपे रहे इन चित्रों से उत्तेजित होकर वहां की जनता विद्रोहियों को निर्ममता के साथ कुचल डालने के लिए अपनी आवाज उठा रही थी। तो जब जनता को यह लग रहा था भी जानबूझकर बिना कोई गलती के अंग्रेजों को मारा जा रहा है, तो वहां की जनता कहती थी आप भी सामने एक्शन लो और उनका खात्मा करो, क्योंकि यही उनको दिखाया जा रहा है। जैसे आजकल जो प्रिंट मीडिया, सोशल मीडिया या जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया है, हमें नहीं पता चलता भी सच में कहां पर क्या हो रहा है। जो मीडिया में दिखाया जाता है हमें यही लगता है यही वास्तविकता है, और कई बार ये भी होता है भी जो वास्तविकता होती है वो हम तक पहुंच ही नहीं पाती, पहुंचती नहीं, और हम ऐसे ही उन फोटो को, वीडियो को देखकर उत्तेजित हो जाते हैं। तो ये चीजें उस टाइम भी थी और आज भी है, बस जरूरत होती है चीजों को समझने की। तो अंग्रेज अपना काम कर रहे थे। अब बात करें भी भारत के अंदर भारतीय जो चित्रकार है उनके बनाए हुए चित्रों से भारतीय लोगों पर क्या इफेक्ट पड़ रहा था। तो भारतीय चित्रकारों ने Vidrohi नेताओं को नायकों के रूप में, हीरो के रूप में चित्रित किया, जो देश की रणभूमि की ओर ले जा रहे थे, जो उन्हें ब्रिटिश साम्राज्यवादी शासन के विरुद्ध उत्तेजित होते हुए दर्शाया गया है। जैसे कि आप चित्र में देखेंगे, झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का ये पोस्टर है, इसमें दिखाया गया है भी एक हाथ में घोड़े की लगाम है तो दूसरे हाथ में क्या ले रखी है, तलवार लिए हुए हैं और अपनी मातृभूमि की मुक्ति के लिए अंग्रेजों से लड़ाई लड़ते हुए दिखाया गया है। और भी कई चित्र हैं आपकी पाठ्यपुस्तक में। रानी लक्ष्मीबाई को एक मर्दाना योद्धा के रूप में प्रस्तुत है वो किया जा रहा है। तो भारतीयों के, भारतीय जो चित्रकार है वो अपने नेताओं को हीरो के रूप में प्रदर्शित कर रहे हैं और उनके अंदर राष्ट्रीयता की भावना है वो जागृत कर रहे हैं।
तो अब बात करें भी इतिहासकारों द्वारा चित्रों का विश्लेषण। अब दोनों प्रकार के चित्र हमारे सामने आ गए। इतिहासकार इन चित्रों को देखते हैं तो क्या निर्णय है वो लेते हैं। तो देखिए, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह से संबंधित चित्रों के विश्लेषण से इतिहासकारों द्वारा उस समय के इतिहास को लिखने में बहुत अधिक सहायता मिलती है। इन चित्रों के माध्यम से अंग्रेजी सरकार के किए गए जो अत्याचार है और भारतीय Vidrohi सैनिकों द्वारा उसके प्रतिरोध, विरोध की जानकारी मिलती है। इसके अलावा इन चित्रों के माध्यम से उस समय की भावनाओं के साथ-साथ संवेदनाओं की भी जानकारी मिलती है। इंग्लैंड में छप रहे चित्रों से उत्तेजित होकर वहां की जनता क्या कह रही थी भी विद्रोहियों को बुरे से बुरी तरीके से कुचल डाला जाना चाहिए। और वहीं दूसरी तरफ भारतीय राष्ट्रवादी चित्र है वो हमारी राष्ट्रवादी कल्पना को मूर्त रूप देने में सहायता है वो कर रहे थे। तो इस तरीके से सबका अपना अपना उद्देश्य था और यही चीजें यहाँ इन चित्रों के माध्यम से प्रदर्शित है वो की गई। आप कुछ और चित्र हैं वो भी देख सकते हो। बस कहानी को समझना है और मेन मेन पॉइंट है वो आपको दिमाग में रखना है। तो ये हो गया जी। अब बात करते हैं लास्ट प्रश्न की तरफ बढ़ जाते हैं और वो है अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह ने भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को प्रोत्साहित किया है। हमारा जो बाद में स्वतंत्रता संग्राम के बाद में हमने जो लंबी आजादी की लड़ाई लड़ी उसको इस क्रांति से बहुत जो प्रोत्साहन है वो मिला। इस चीज की हमें विवेचना करनी है, यानी समझाना है। बात किसी भी रूप में पूछ ली जाए, उत्तर को आपको समझना है। भी अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह ने बीसवीं शताब्दी के बीसवीं शताब्दी के भारतीय राष्ट्रीय आंदोलन को प्रोत्साहित किया है। इस विद्रोह के इर्द गिर्द आसपास राष्ट्रवादी कल्पना का एक बहुत बड़ा विस्तृत ताना बाना है वो बुन दिया गया था। कुछ पॉइंटों के माध्यम से भी, एक तो ये पहला हमारा स्वतंत्रता संग्राम था जिसको हमने मिलकर लड़ा, आपस में, आपस में मिलकर अंग्रेजों के खिलाफ लड़ी। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को प्रथम भारतीय स्वतंत्रता संग्राम की संज्ञा दी जाती है। इस बड़े विद्रोह में देश के हर वर्ग के लोगों ने अंग्रेजी शासन के विरुद्ध मिलकर लड़ाई लड़ी थी। इसमें हिंदुओं और मुसलमानों ने कंधे से कंधा मिलाकर अंग्रेजों का विरोध किया, यानी हमारे धार्मिक रूप से एकता है वो कायम थी और उनका प्रमुख उद्देश्य अंग्रेजी शासन को समाप्त करना, उनके चंगुल से भारत को आजाद कराना था। तो एक तो ये हमारा पहला स्वतंत्रता संग्राम था जिसको हम सबने मिलकर है वो उस टाइम लड़ा था। एक पॉइंट हो गया। दूसरी कुछ बातें और देख लें।
कला और साहित्य के माध्यम से राष्ट्रीयता की भावना का प्रसार, ये अपना दूसरा पॉइंट हो गया। इसके अंदर हम लिख सकते हैं जो अभी हमने बात की पीछे चित्रकारी की, अनेक कलाकारों और साहित्यकारों ने भी अपनी कलाकृतियों यानी चित्रकारों और रचनाओं द्वारा भारतीयों के अंदर राष्ट्रीयता की भावना का प्रसार किया। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के नेताओं को नायकों के रूप में प्रस्तुत किया। उन्होंने अंग्रेजों की दमनकारी नीति को उत्तेजित जो उत्तेजित जो थे उनको चित्रित किया। इन Vidrohi नायक नायिकाओं की प्रशंसा में अनेक कविताएं हैं वो भी लिखी गई। झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, मुगल सम्राट बहादुर शाह जफर, नाना साहिब, कुंवर सिंह, बेगम हजरत महल, इनके पराक्रमी कार्यों, उनके साहस, त्याग और बलिदान ने भारतीयों को बहुत अधिक प्रभावित किया और वो उनके लिए प्रेरणा के स्रोत बन गए। स्टार्टिंग से हम इन सब के बारे में पढ़ते आ रहे हैं भी अठारह सौ सत्तावन की क्रांति में इनका बहुत बड़ा रोल था। एक हाथ में घोड़े की रास, दूसरे हाथ में तलवार लिए हुए हमने अभी पीछे झांसी की रानी लक्ष्मीबाई का चित्र है वो भी देखा था, जिसके अंदर झांसी की रानी लक्ष्मीबाई की शूरवीरता है वो प्रदर्शित की गई थी। उसे मर्दाना योद्धा के रूप में बताया गया था। और एक बहुत ही प्यारा छोटा प्रश्न भी निकलता है यहां से, सुभद्रा कुमारी चौहान, सुभद्रा कुमारी चौहान ने एक कविता लिखी थी, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, बूंदे लेखुन। वो पूरी आप कविता की अगली चार पंक्तियां हैं वो नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। इस कविता को, ये संपूर्ण देश में सुभद्रा कुमारी चौहान की बहुत ही फेमस कविता है। इस प्रकार भारतीय राष्ट्रवादी चित्र हमारी राष्ट्रवादी कल्पना को निर्धारित करने में सहायता है वो दे रहे थे। तो आप देखेंगे लास्ट वाला क्वेश्चन कुछ नई चीज मिलती है दो चार, बाकी चित्रकारी के अंदर भारतीयता का रोल और ये चीजें मिक्स करके एक नया प्रश्न है वो बन जाती है। तो ये था आज का अपना प्रश्न, जो अपना पार्ट था जिसके अंदर हमने अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के चैप्टर को कंप्लीट है वो कर लिया है। अब चलिए, अब बारी है चलते चलते आपके प्रश्न की, और प्रश्न है बहुत ही सिंपल सा जो अभी अभी आपने समझा भी है, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। ये पंक्तियां हैं वो किस लेखक की है, आपको कमेंट सेक्शन में उस लेखक का नाम है वो बताना है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए कोशिश कल है वरना परसों आपका अगला जो चैप्टर है वो स्टार्ट कर देंगे। फिर मिलते हैं, तब तक जय हिंद, जय भारत।